म Grad discriminate आप यहां है जिस एर्या में जैसे हम यह रहे पेटोरणम के पसusta प्रोटेश्ट कर रहे है तो अंहोंने जहां हम प्रोटेश्ट कर रहा है उस एर्या कीलाइट सब्द करड that प्रश्वाइब दोनों मौझूद थे हम दोनों सामने करें थे पुलिस जब हम से वन टू टायलॉग कर रहे थी तो हम दोनों बात कर रहे थे इन फैक्ट में पुलिस के बात करते हुए वीडियो भी बना रही थी ताकि प्रूफ रहे एविडेंस रहे एंड उनके एक अधिक हम खड़े हैं खुरेजी पर और खुरेजी लक्षमी नगर विकास मार्क से लगबग आदा किलोमेटर की दूरी पर है यह वो जगा है जिस जगा पर शाहीन बाग की तरस पर यहां CAA NRC के खिलाफ प्रोटेस्ट जारी है कुरेजी के अंदर जहां पर अभी लगबग एक घंटे पहले साड़े तीन बजे के आसपास में यहां पर बताया गया लोगों का रोप है कि कुछ पुलिस कर्मी आए और पुलिस कर्मियों ने इस प्रोटेस्ट को जो शाहीन बाग की तरस पर यहां प्रोटेस्ट जारी है इस प्रोटेस्ट को बंद करने के लिए कहा आप यहां पर मजूद थे उस वक्त क्या मामला हुआ था क्या गहा था देखिए हम लोग यहां पर बैठे वे थे जैसे कि कल सी प्रोटेस्ट चल रहा है हम रेगुलर डे की तरह यहां पर बैठे थे हम अपना गाना गा रहे थे और एक-एक करके अपने अपनी बात रख रहे थे जो कि प्रोटेस्टर्स है वो अपनी बात रख रहे थे तो सड़नली हम पीछे देखते हैं कि काफी सारे पुलिस वाले खटा होने शुरू हो जाते हैं हमें इंफोमेशन मिलती है कि अडिशनल डीसीपी आएवे तीन एसीपी आएवे और एक कोई नई आईसेफ ओफिसर है जो सिविल अड्रेस में थी अचानक से देखा वो एकदम भरने लग गए अब कल वो लोग नहीं आये कल कोई सिक्यूरिटी रीजन से भी नहीं आया हमसे पूछने भी नहीं आया कि आपको कोई सिक्यूरिटी पॉर्पस से पुलिस की जरुवत है या नहीं है सड़नली खटा हुए हम गाना गा रहे थे आजादी के तराने गा रहे थे वो अंदर बढ़के उन्होंने आके एक जगा खड़े हुए सड़नली उन्होंने हमसे बोला कि हम आपसे बात करना चाहते है उतने ही देर में वहां से लाइट कट गई जब तक वो नहीं आये थे तो दिन से यहां पे बहुत अच्छे से lighting और srvich cochler we स्टानली लाइट करती यह राट करना शुरू करते हैं in a meanwhile हम लोगों ने अपनी कंस ज़डा ली थी हमने बाथ करते कर वह अने पिपры हमने बात करते करते उंसे दस बार बोला कि sir we will talk to you first switch on the lights वहाँ पे additional DCP खड़े वे थे क्या उनकी responsibility नहीं थी कि जब यहाँ पे 50-60 औरते बैठी है तो आप light जलवाईए जब उनसे बोला कि sir light जलवाईए तो उन्होंने हमें यह जवाब दिया यह मेरी ड्यूटी नहीं है शेम ऑन दीज जैली पॉलिस पीपल जो वह एक विमेन को यह जवाब देते हैं कि मेरी ड्यूटी नहीं है तो आपकी ड्यूटी क्या है कि Amicha Modi जो बोले आप वो करें आप रात को यहां पे आ रहे हैं उन्होंने आती हमसे यहां पे बोला कि आप ड हमारे टाइम निकला ही होगा उतने दिर में पीछे से आवाज आती है हमारा जो यहां पर क्यांप्स लगावा है उस टेंट को फार दिया जाता है और उखार के खीच के ले जाते हैं अब यह साही कर लिया है हाँ अब हम यह रिकवर करके यहां पे बैठ गया है वह उन्हों उन्हें पूरा फार दिया टेंट फारने के बाद वो डी सीपी के नाक के नीचे यह सब हरकत हुई है और उनको इतनी से भी शरम नहीं थी कि सब करा कि इसने उनको आइडेंटिफाय करें वह आके हमें धमे डर आ रहे हैं कि आपकी बात खराब हो जाएगी आपको खीच लि आइडेंटिफाय करा है जिनका कौज हमसे अलग हो सकता है तो मैं उनसे सवाल करना चाहते हूं कि आपने उनसे बोला कि आपने अधर ग्रूप से बात करकि यह कहा कि आप पीसफुल प्रोटेस्ट जो लॉक कर रहे हैं उनको करने दीजे हम कोई रोड ब्लॉकिज नहीं कर हम कोई लॉन नहीं तोड़ रहे हम यहाँ पे अपना constitutional right को यहाँ पे इसिमाल कर रहे हैं यहाँ पर हम प्रोटेस्ट पे बैठे वे तो उनको हमसे दिक्कत क्या थी किस वज़े से उन्होंने यह हरकत करी किस वज़े से वो हमें यहाँ से निकालना चाहते थे वो हमारी आव कर दिया है शाहीन बाग के लिए भी के पुलिस का काम है से पीसफुल चलाने का क्या कहते हैं मेरी फ्रेंड ने अलड़ी हां सब कुछ क्लियर कर दिया हूं मैं दुबारा से बताना चाहूंगी उनका अब उसक मौजूद थे हम दोनों सामने कड़े थे पुलिस जब हमसे व क्या आ ने बदाने कंड़े जब और उन जबह बना मैं जब यए इसारा करें कि नीचे करो और जब भी हमने नीचे नहीं करा और वह बाते हों में लगे और वह में अच्छ रहे थे जिए एक तरह से एक हैं बात कर रहे थे तो अच्छी ब्लिस छ़गरा थें बहां एच्छ में उनका यही मोटिव है कि वो हमें उठा दे किसी भी तरह यह दूसरा शाहिन बांग जाए दिल्ली के अंदर परे नहीं है अपना देश के गीद गा रहे थे बहुत हलकी आवाज माइक भी हमने अटा दिया था एक दम लेडिस और जेंस पुलीस आई काफी सारे थे वहाँ पर आकर खड़े हो गए पहले फिर पीछे गूम कर आए फिर वापीस आए लाइट कितने बजे बंद हो थी जैसे लाइट की बाल जब ही थोड़ी देर बाद ही बंद हो गई थी पिस जब हमारे पास आकर खड़े हुए ना फोरन लाइट वहाँ कि आप यहां से अरिया में जैसे हम यहां पर खुरेजी के पेट्रोल बॉम के पास ब्रोटेस्ट कर रह तो बेसिक ऐम ही जाई ही ता कि हमारे यहां पर प्रोटेस्स को खराब कर दिया जाए और यहां से और अटे उटके निकल जाएं कि अब्ची ने कहा भी कि अप्लाइट अपप लिए टिए तो गहा हमारे हाथ में ये ये लाइट हमारे हाथ में नहीं इन्हों ने फिर बात भी कि उनसे कि आप ढ़रे हैं तो याप जिम्मेदारी लेते हैं यहां पर कोई दंगे आजाए तुम्हारा नाम किया है तु विच रप्लाइब मैं इस इंडिया गया लोग यह पर अंदर आए है जितने भी बैंबू रगे उसको खीचा है वो उस वक मेरा नाम पूछ रहा है यह जब यह देखने के वजाए नाम किया है कि अधर किसने करी है वो मेरा नाम पूछना चाहिए था कि मेरे पर वो एक्शन क्या वह पुलिस के लोग थे जो लोग यहां पर तरपाल गया जी बिल्कुल बिल्कुल पुलिस के ते यहां पर सिधार जैन आये थे उन्टेर वाज नेम ऑनिस आई डोंट रिमेंबर इस पोस् कोई सड़क ब्लॉक नहीं कर रहे हैं हम कोई लॉब रेक नहीं कर रहे हम यहां पर एक कोने में प्रोटेस्ट कर रहे हैं हम यहां पर अपनी आवाज आगे रख रहे हम अपनी आवाज सरकार ते चुनाना चाहते हैं वह हमारी आवास को दबाने आए थे को कहते हैं सरकार की कि आपके अवास पहुच गई कि अंदर का समाल लें आप बाहर का समालें हम अंदर कुछ नहीं होने देंगे आप बाहर का समाले कि अगर दंगई आ गए तो उनका जवाब बहुदा देखिए कि कि अपनिर फोर्स लगा है जा युब जाब है अब इदर से वह ने हमने बड़ी मुश्किल से रोखा वो किस तीस लिए लगारे थे महलुम किसलिया प्रोका हम अपने हग के लिये लगा शी किसी लिए लगा रहे थे तो आपने उनको क्यों नहीं रोका आप किसली लागा रहे थे आप की डिंटिफाय करना और आपकी रिस्पोंसिबिशेटिया बारकड़ों के देखना कि कौन डंगा कर रहा कौन नहीं कर रहा हुआ यहां पर प्रोटेस्ट चलेगा तो इस प्रोटेस्ट चलाते हो कि कोई यहां पर मिस हापनिंग नहीं होगी यह कोई आसमाजिक तत्व नहीं आए का जब कि थाना यहां से 10-20 कदम की दूरी बड़ी है बिल्कुल मतलब आपको गैरंटी लेनी है कि कौन आ रहा है कौन नहीं जब गैरंटी हमें लेनी है कानून के लड़ना हमें जब सरकार को बताना है हमें कि आप जागो आप कुछ काम करने रहे हैं अब आप काम करने लग जाई है करना है तो यह पुलिस और यह सरकार बैठी क्यों है हमे पैठा दिए लिए कि लिजिन करने और नहीं चाहिए जाए दो बीन हो ग Allah हम पर्देवाजी बेहन हैं इसलिहां हम आह नहीं निकल सकते हम एक तरफ को प्र आपना दरना दे। हम कोई परशान दिक वैं किसी को हम कोई गाली साथी और लगना ए टो आपको इतराज़े तो आपको क्या इतराज़ ह मैंने उनको बोला सर यहां से निकलिए हम तीन चार रेप्रेजेंटेटिव बनके विदाउट मेंशनिंगार आइडेंटिटी हम आप से एंट्री और एग्जेट गेट पर बात करेंगे तो भार मेंशनिटेटी हम आप से एंट्री और श्तली और रेप्रेजेटिया करेंगे